नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. रीवा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां एटीएम फ्रॉड कर लोगों के बैंक बैलेंस को गायब करने वाले बदमाश को समान थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। 2 जनवरी को रीवा में हुई एटीएम फ्रॉड की घटना के बाद से ही पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही है। पकड़े गए मुख्य आरोपी का नाम आदित्य सिंह बताया गया है, जो प्रदेश के कई जिलों में अपने साथियों के साथ मिलकर एटीएम फ्रॉड की घटना को अंजाम दे चुका है। जानकारी के अनुसार इंदौर, उज्जैन, पीथमपुर और झांसी समेत कई जिलों में ये बदमाश वारदातों को अंजाम दे चुके हैं। रीवा के समान थाना इलाके में हुई घटना के बाद पुलिस ने आरोपी के संबंध में जानकारी जुटाई, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को बीती रात उत्तर प्रदेश के बनारस से गिरफ्तार किया है। पुलिस अब पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ कर अन्य आरोपियों का भी पता लगाने का प्रयास कर रही है। बदमाश ने पुलिस की पूछताछ में बताया कि वह किसी भी वारदात के पहले एटीएम के आसपास रैकी किया करते थे। जैसे ही कोई व्यक्ति एटीएम से पैसे निकालने आता था तो आरोपी उसे झांसे में लेकर धोखे से उसका ATM कार्ड बदल लेते थे और संबंधित व्यक्ति के जाते ही उसका अकाउंट खाली कर देते थे। पूरे संबंध में समान थाना प्रभारी ने बताया कि पिछले काफी समय से यह शिकायतें मिल रही थी कि कुछ आरोपी लगातार सामान तिराहे के पास धोखे से लोगों का ATM कार्ड बदलकर उसकी मेहनत की कमाई को उनके अकाउंट से निकालकर रफूचक्कर हो जाते थे, जहां वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश पर आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए एक टीम बनाई गई थी, जिनमें पकड़ा गया आरोपी आदित्य सिंह बनारस का है, जिससे लगातार पूछताछ की जा रही है ताकि अन्य आरोपियों को भी पकड़ा जा सके।
नहीं आ रही।
सर ये एटीएम फ्रॉड के आरोपी पकड़े गए हैं तो कहाँ से पकड़ा गया है और क्या घटना हुई?
ये पिछले काफ़ी दिनों से जो है यहाँ सामान तिराहा के पास आ, कुछ लोग आते थे और लोगों को झांसा देकर उनका धोखे से एटीएम एक्सचेंज कर लेते थे और फिर उनके खातों से पैसा निकाल लेते थे। ऐसा ही एक मामला हुआ था जिसमें प्रकरण पंजीबद्ध हुआ था, जिस पे अपन लगातार प्रयास कर रहे थे। तो श्रीमान पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह साहब और अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक महोदय अनिल सोनकर जी तथा सीएसपी मैडम शिवाली चतुर्वेदी के नेतृत्व में टीम गठित किया गया था, जिस पे लगातार प्रयास के बाद हम लोग को कुछ इनपुट मिला था, जिसके आधार पर टीम भेजा था। तो उसमें एक आरोपी अशफाक सॉरी आदित्य, जो बनारस का रहने वाला है, उसको हमने अभी पकड़ के लाए हैं और उसे उस घटना के संबंध में पूछताछ की जा रही है।
सर ये कई जगह घटना किए होंगे कुछ अभी तक इनपुट मिला उनसे कुछ बताए हो तो।
इसके संबंध में अभी पूछताछ कर रहे हैं। ऐसी उम्मीद है कि ये लोग काफ़ी अलग अलग जगहों में जा जा कर के इसी तरह का काम करते हैं।
आपके यहाँ जो घटना हुई थी उसको स्वीकार कर लिया है।
हाँ, हमारे यहाँ की घटना तो कारित किया है।